आप सभी को दोस्तों हमारा प्यार भरा नमस्कार। बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अबनंदन है हमारे चनल पर सपनों की खूब सूरत दुनिया में। आए हम सभी चलते हैं सपनों की सैर करने, जब हम सोते हैं हमारा सरीर निद्धा वस्था में होता है, तब हम सपन की सेर करने के लिए निकल जाते हैं लेकिन उससैर में हम उस घूमने पिरने की जगा में हम कोई निश्चित अस्थान पहले से सिद्ध नहीं होता है पहले से पता नहीं होता है लेकिन दोसे जड़ा सोचो यह सपने कहां से क्यों आते हैं और कभी-कभी तो ऐसे सपने आते हैं जिनके बारे में हम अनुमान भी नहीं लगाते जहां कभी-कभी पहले गए नहीं हैं जिसको कभी देखा नहीं है वह सब भी हमारे सपने में आ जाता है तो दोस्तों यह सपने इसी लिए आते हैं क्योंकि इनका हमारे जीवन से बहुत बड़ा संबंद है क्योंकि यह होने वाली जीवन की घटनाय है उनको प्रथम सूचना देने के लिए यह सपने आते हैं तो दोस्तों आईए हम उसी क्रम में आज आपको बताएंगे कि अगर आपने स्वपन में जाडू देखा है तो उसका क्या परणाम हो सकता है ज हमारे घर के बड़े वज़ूर कहते थे कि मंगल और अभिवार को जाडू का इस परस नहीं होना चाहिए भी अशुप माना जाता है लेकिन दोस्तों अगर स्वपन में आपने जाडू देखा है तो उसका परणाम अशुप माना जाता है जी हां ऐसी मानेता है दोस्तों कि अगर आपके सवपन में किसी तरह से जाड़ू दिख रही है तो ये आने वाले समय में किसी नुकसान के लिए आपको आगाह कर रहा है तो अभी आपको सतर को होने की आवश्यकता है लेकिन दोस्तूं यही हमारी कहानी यहीप हमारी जानकारी बन नहीं हुरती हम फिर से एक अच्छी रोचक नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार